हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल डिजिटल करो पर। आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से YONO एसबीआई ऐप के थ्रू अपना मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं कहीं भी कभी भी। तो देखिए, मेरी मोबाइल स्क्रीन पर एक एप्लीकेशन आपको दिखाई दे रहा होगा जिसका नाम है YONO lite SBI. YONO lite SBI YONO SBI का ही एक दूसरा वर्जन है। आप चाहे तो उसे भी यूज़ कर सकते हैं और चाहे तो इसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इस ऐप को यूज़ कर रहा हूं, तो मैं आपको इसी के थ्रू मोबाइल रिचार्ज करके दिखाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, जैसे कि मोबाइल स्क्रीन पर दिख रहा है मोबाइल ऐप, मैं इस पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद मेरे को ये स्क्रीन शो करेगा। इस पर बोलेगा लॉगिन करने के लिए। तो देखिए दो ऑप्शन है, इजी पिन और पासवर्ड। दोनों में से मैं किसी के किसी से भी लॉगिन कर सकता हूं। तो मैं अपना पासवर्ड यहाँ पर डालूंगा। पासवर्ड डालने के बाद में ये स्क्रीन आपके सामने शो हो जाएगी। तो देखिए, इसमें एक ऑप्शन दे रखा है, बीचों बीच एक ऑप्शन दे रखा है टॉप अप एंड रिचार्ज। मैं इस पर क्लिक करूंगा। इस पर क्लिक करने के बाद मेरे मेरे से पूछेगा, देखिए यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है मोबाइल रिचार्ज करना है आपको या डीटीएच रिचार्ज करना है, और आगे और भी ऑप्शंस दे रखे हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, मैं मेरे को जैसे अभी मोबाइल रिचार्ज करना सीखना है तो मैं मोबाइल रिचार्ज पर क्लिक करूँगा। मोबाइल रिचार्ज पर क्लिक करने के बाद देखिए फर्स्ट ऑप्शन है सेलेक्ट सर्विस प्रोवाइडर। तो सर्विस प्रोवाइडर आपका कौन से नेटवर्क का मोबाइल है, मैं इसको क्लिक करूंगा। तो देखिए जैसे कि मेरा मोबाइल है वी आई का, ठीक है। सेकंड ऑप्शन है मोबाइल नंबर, यहाँ पर मेरे को मोबाइल नंबर पुट करना है, तो मैं इसमें यहाँ इसमें मोबाइल नंबर पुट कर देता हूँ। मोबाइल नंबर पुट कर दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर डालूंगा अमाउंट, मेरे को कितने अमाउंट का रिचार्ज करना है। ये प्लान आपको पहले से पता होना चाहिए। YONO S B I app में बस एक ख़ास बात है, जब आप यहाँ पर अमाउंट डालते हैं तो वहाँ पर सारे ही उस नेटवर्क से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट अभी कंपनी के हैं वो सारे के सारे आपको शो कर देता है, तो आप वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको प्रोडक्ट का पता होना पहले से ज़रूरी है। उसके बाद आप यहाँ पर अकाउंट सेलेक्ट करेंगे, जिस अकाउंट से भी आप रिचार्ज करना चाहते हैं। यहाँ पर अकाउंट नंबर आ जाएगा नीचे। उसके बाद आपके सामने सबमिट बटन है और क्लियर बटन है, तो आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपको कंफर्म करने के लिए बोलेगा, तो कंफर्म कर देंगे हम। कंफर्म करने के बाद आपको एक ओटीपी रिसीव होगा, जो ओटीपी आपको यहाँ पर पुट करना है। देखिए ओटीपी जो मेरे को रिसीव हुआ है मैंने यहाँ पर पुट कर दिया है। ये ओटीपी मेरे रजिस्टर्ड नंबर पर आएगा, जो मेरा बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है। तो ध्यान रखिएगा, आप जब ऐप यूज़ कर रहे हैं तो आपका साथ वो मोबाइल नंबर भी होना चाहिए। तो इस पर सबमिट पर क्लिक कर देंगे हम।
देखिए सबमिट पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने ये मैसेज शो हो गया है, your mobile number so and so is recharge successfully for rupees so and so, ठीक है, रेफरेंस नंबर दे दिया है और आप इस पर ओके कर देंगे। अब आपका मोबाइल रिचार्ज सक्सेसफुली हो चुका है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसे शेयर करें ताकि मैक्सिमम लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। तो मिलते हैं हम इसी तरीके के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.